इस मरीज की कमर में छेद करके डॉक्टर साहब ने निकाली पहाड़ जैसी पथरी।
तो ये होती है दूरबीन, जिसको बोलते हैं नेफ्रोस्कोप। नेफ्रोस्कोप मतलब कि ये दूरबीन किडनी के अंदर किडनी के अंदर जाके स्टोन को निकाल सकती है। और आज हम बात करेंगे पी सी एन एल के बारे में, परक्यूटेनियस नेफ्रोलिथोटमी। पीसीएनएल एक टेक्निक है कि जिसके अंदर किडनी के अंदर कितना बड़ा स्टोन हो, उसको हम छोटे चीरे से, एक टाके के चीरे से उस स्टोन को निकाल सकते हैं और आपकी किडनी को स्टोन फ्री कर सकते हैं। तो आज हम समझेंगे कि पीसीएनएल क्या होता है, पीसीएनएल करने के लिए दूरबीन कौन सी रिक्वायर्ड होती है, क्या पीसीएनएल में पेन होता है, पीसीएनएल के अंदर क्या कॉम्प्लिकेशन द रिस्क है, कब करते हैं हम ये पीसीएनएल, पीसीएनएल में क्या खर्चा आता है। और लास्ट में एक पेशेंट है जिनका हमने दो दिन पहले पीसीएनएल किया, आपको पेशेंट से बात कराएंगे और उनसे बात करके आपको समझ में आएगा कि ये सेफ सर्जरी है और पेशेंट को हो सकता है कि चार पाँच सात दिन आराम करना पड़े, पर उसके बाद पेशेंट आराम से अपने घर जा सकता है। तो welcome friends to my YouTube channel. मैं हूं डॉक्टर विजयंत गोविंदा गुप्ता, नई दिल्ली इंडिया में एक यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट। यूरोलॉजिस्ट मतलब जो किडनी और किडनी से लगे प्रॉब्लम जैसे यूरिन की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं, और एंड्रोलॉजिस्ट मतलब कि जो उसी मूत्र द्वार के आगे वाला हिस्सा जो टेस्टिस है, पेनिस है, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले समझेंगे जो किडनी है, किडनी बॉडी में दो होती है, कमर के दोनों तरफ होती है, और ये लेफ्ट किडनी का डायग्राम बनाया है। किडनी में ये किडनी का गुदा होता है, गुदा जो होता है वो नॉर्मली कमर के ऊपरी भाग में होता है और इस गुदे के अंदर नॉर्मली दोनों तरफ से ब्लड आता है, फिल्टर होके निकल जाता है। और पेशाब, ये कैलिसिस है जो नॉर्मली, ये जो सिंपल डायग्राम है, अपर मिडल लोअर होती है और इस कैलिसिस के अंदर यूरिन इकट्ठा होता है और यूरिन पेशाब की नलकी से बाहर निकल जाता है। क्योंकि जो यूरिन है उसके अंदर बॉडी का सारा कचरा, यूरिक एसिड, कैल्शियम, सारे सॉल्ट्स फिल्टर होते हैं, तो इस, इस यूरिन के अंदर स्टोन या पथरी बनने का रिस्क रहता है। और कुछ टेन ट्वेंटी परसेंट पेशेंट्स में अपनी लाइफ टाइम के अंदर एटलीस्ट एक या दो बार पथरी बन सकती है। नॉर्मली पथरी का साइज़ छोटा होता है, नॉर्मली पथरी जो है वो वन सेंटीमीटर टू सेंटीमीटर तक की होती है। तो वो पथरियाँ जो है नॉन इन्वेजिव, नॉन इन्वेजिव मतलब कि किडनी में छेद ना करना पड़े, पेशाब के रास्ते से या बाहर से शॉक मार के हम तोड़ सकते हैं। पर अगर ये पथरी ऐसी हो जाए, स्टैगहॉर्न, स्टैगहॉर्न स्टोन मतलब कि जो पथरी है उसने पूरी किडनी को भर दिया है, मतलब वो पथरी जो है वो ऊपर भी है, मिडल में भी है, लोअर भी है और मल्टीपल है, मतलब एक दो दस बीस, तो पूरी किडनी में पथरी पथरी भरी पड़ी है। तो इस पथरी को बोलते हैं स्टैगहॉर्न। और स्टैगहॉर्न पथरियों के अंदर हम जो छोटा वाला ऑपरेशन है आर I R S है या ई एस डब्ल्यू एल है, वो करना वाजिब नहीं है दो रीज़न से। पहला, पथरी टूटेगी नहीं। सेकंड है, ये स्टोन एकदम जाम होता है किडनी में, जगह नहीं होती बिल्कुल भी मूवमेंट की, इन्फेक्टेड होते हैं, बुखार आने का रिस्क रहता है, किडनी डैमेज करने का रिस्क रहता है। इस कारण से बेटर होता है कि हम इसके अंदर दूरबीन डालें, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, और दूरबीन डाल के टुकड़े बाय टुकड़े करके पूरी पथरी को बाहर निकाल लें। इस टेक्निक को जिसके अंदर हम किडनी में दूरबीन डालते हैं और इस पथरी को टुकड़ा कर करके निकालते हैं, उसको बोलते हैं PCNL। तो PCNL का फुल फॉर्म होता है परक्यूटेनियस। परक्यूटेनियस मतलब कि आपने स्किन, चमड़ी, जैसे ये, ये कमर है आदमी की, आपने चमड़ी के थ्रू नेफ्रोलिथोटमी, चमड़ी के थ्रू आपने दूरबीन डाली किडनी के अंदर, रास्ता बनाया, दूरबीन डाल के और ये पथरी को तोड़ के निकाल दिया। तो PCNL कब करते हैं? तो PCNL तब होता है जब ये जो स्टोन है ये नॉन इन्वेजिव, मतलब बिना छेद वाली टेक्निक से ना निकल पाया हो। तो नॉर्मली पांच कंडीशन है जिसमें हमें PCNL करना पड़ता है। पहला कंडीशन है स्टोन का साइज, स्टोन स्टैग ऑन है, मल्टीपल स्टोन्स है, डेढ़ सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर से बड़े स्टोन है जो नीचे से नहीं निकल सकते। दो, किडनी की प्रॉब्लम। कई बार किडनी जो है वो नॉर्मल लोकेशन में नहीं होती, किडनी पेट में हो सकती है, किडनी जगह पे नहीं होती, किडनी घूमी होती है, किडनी मुड़ी होती है, उस केसेस में दूरबीन नहीं जा पाती अंदर, उस केसेस के अंदर भी हमें PCNL करना पड़ता है। तीन, रीडू सर्जरी, मतलब पहले दो तीन बार सर्जरी हो चुकी है, हर बार सर्जरी के अंदर छोटा फ्रैगमेंट बच जाता है और उस कारण से क्या है कि पूरी किडनी क्लियर नहीं हो पाती, और किडनी को क्लियर करने के लिए बेस्ट टेक्निक है सफाई करने के लिए। जैसे आप सोचिए कि घर के अंदर कोई कूड़ा है, हम कोशिश कर रहे हैं दूर से उसको निकालना, पर नहीं कर पा रहे, तो बेस्ट होता है कि उसको पूरा खोल के प्रॉपरली उसकी धुलाई सफाई कर दी जाए। चौथा, बच्चों में, छोटे बच्चों में जो ये रास्ता है पेशाब का, ये बहुत पतला होता है और दूरबीनें इतनी पतली है नहीं कि हम उनमें वहाँ तक पहुँच जाए, तो उस केस के अंदर फिर PCNL छोटे बच्चों में बेटर होता है। और पांचवा, डिफ़िकल्ट। कई बार क्या होता है कि ये जो रास्ता है नीचे वाला, ये बहुत नीचे होता है, किडनी में स्टोन यहाँ पड़ा होता है, ये दूरबीन इतनी नहीं घूम पाती है, तो उन कंडीशन के अंदर भी हमें PCNL करना पड़ सकता है। पर टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है, आर I R S बहुत सेफ हो गया है, लेज़र सर्जरी हर जगह अवेलेबल है, हमारे यहाँ भी अवेलेबल है। इस कारण से 90% लोगों में, 95% लोगों में आजकल PCNL नहीं होता। सिंपल आर I R S से, ई एस डब्ल्यू एल से बिना कोई कट चीरे के सर्जरी प्रेफर होती है। पर अगर ये पांच कंडीशंस है जहाँ पर सर्जरी का स्टोन बहुत लोड ज़्यादा है, बच्चे हैं या किडनी की एनाटमी बहुत अच्छी नहीं है, तो उन केसेस में हमें PCNL करना पड़ सकता है। तो अगर PCNL इतनी बढ़िया सर्जरी है, PCNL के में सारा स्टोन निकल जाता है और PCNL हमारी लास्ट रिजॉर्ट है, तो हम PCNL को पहले क्यों नहीं कर लेते?
वैलिड क्वेश्चन है कि सर अगर इतना अच्छा सर्जरी है तो पीसीएनएल क्यों नहीं करते छोटे स्टोन में, उसमें भी कर लिया करो। क्योंकि आप देखिए पीसीएनएल में हमने किडनी में छेद करना है, गुर्दे में छेद करना है, तो ये गुर्दे में जो छेद है हम करते हैं कंट्रोल तरीके से, सब कुछ देख समझ के कि उससे पेशेंट को प्रॉब्लम ना हो। पर किडनी में दो प्रॉब्लम्स है। पहली, किडनी जो है वो एक वैस्कुलर ऑर्गन है, मतलब किडनी में खून आ रहा है, फिल्टर हो रहा है, जा रहा है। तो किडनी में हार्ट के बाद सबसे ज़्यादा ब्लड होता है। तो किडनी में जब भी हम छेद करते हैं तो रिस्क होता है ब्लीडिंग होने का पेशेंट में। तो पीसीएनएल ढंग से करने से ब्लीडिंग नहीं होती, पर फिर भी अगर कोई जगह है, सेंटर है जहाँ पर साल में 100 या 150 पीसीएनएल हो रहे हैं, तो हो सकता है किसी एक पेशेंट के अंदर ब्लीडिंग हो जाए। नॉर्मली ये ब्लीडिंग जो है दवाइयों से सेटल हो जाती है, नहीं सेटल होती तो इसके अंदर एम्बोलाइजेशन सेटल हो जाती है। पर बहुत रेयरली, मे बी पूरी लाइफ टाइम में कोई दस हज़ार केसेस में एक केस ऐसा हो सकता है कि ब्लीडिंग इतनी ज़्यादा हो जाए कि ओपन सर्जरी करनी पड़े। तो पीसीएनएल में किडनी से ब्लीडिंग का रिस्क रहता है और ये कंसेंट हमेशा मरीज़ से लिया जाता है। और ये ज़रूरी भी है क्योंकि अगर इस स्टोन को हम नहीं निकालेंगे तो ये स्टोन धीरे धीरे किडनी ख़त्म कर देगा। अगर किडनी ख़त्म हो ही जाएगी तो फिर क्या बचेगा? तो ये स्टोन निकालना भी ज़रूरी है। छोटी सर्जरी हो नहीं पा रही है तो पीसीएनएल रिस्क समझ के करते हैं। ब्लीडिंग का रिस्क मिनिमल है पर रिस्क है। सेकंड प्रॉब्लम पीसीएनएल की होती है कि पीसीएनएल के बाद सात से दस दिन का बेड रेस्ट, क्योंकि आपने कमर में छेद किया है, ओके, आपने किडनी में छेद किया है, तो ज़रूरी है कि पेशेंट कम से कम सात से दस दिन आफ्टर पीसीएनएल रेस्ट ले, क्योंकि ज़्यादा चलने से, घूमने से, भागने से, दौड़ने से ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है। तो इसीलिए धीरे धीरे पीसीएनएल आउट ऑफ रेपुटेशन चले गया। इसी तरह धीरे धीरे हम चले गए लेज़र की तरफ, पर जहां हम नहीं कर सकते लेज़र वहाँ पीसीएनएल करना पड़ सकता है। और तीसरा होता है इन्फेक्शन। ये स्टोन होते हैं बड़े। अब ये स्टोन ऐसे नहीं कि आपको अंदर डायमंड है, ये स्टोन होता है कचरा, टट्टी की तरह स्टोन होते हैं और इनमें बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं। जब हम तोड़ते हैं इन स्टोन्स को तो ये जो बैक्टीरिया है ये सारा ब्लड में भागता है। तो इस कारण से कई मरीजों को पीसीएनएल करने के बाद अगले दिन या दो दिन बाद बुखार आने का रिस्क रहता है। इसलिए ज़रूरी है कि पीसीएनएल के बाद डॉक्टर नॉर्मली दो या तीन दिन मरीज़ को भर्ती रखते हैं चेक करने के लिए कि बुखार नहीं आ रहा और पेशेंट बिल्कुल कंफर्टेबल है। पर ये जो रिस्क बताया मैंने आपको, ये risk normally less than one percent है। मतलब अगर हम सौ लोगों में कर रहे हैं तो सौ में से हो सकता है सिर्फ एक आदमी में ऐसे कोई कॉम्प्लिकेशन हो, पर उसको प्रिवेंट करने के लिए भी एज डॉक्टर्स हम लोग खून का तैयारी रखते हैं, पेशेंट का हीमोग्लोबिन ठीक करते हैं, पेशेंट को एंटीबायोटिक प्रॉपरली देते हैं, उसको पूरा पानी पिलाते हैं, उसके किडनी में जो पंचर करते हैं उसका एक प्रॉपर टेक्निक होता है ताकि पेशेंट को इन सब चीज़ों की प्रॉब्लम ना हो। अच्छा, अब आपने पीसीएनएल तो करा लिया, आपका सारा स्टोन भी निकल गया, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि पीसीएनएल के बाद फिर से स्टोन बनने का रिस्क रहता है क्या? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि दो चीज़ें, पहला तो जो बड़े स्टोन होते हैं, कई बार ये बड़े स्टोन इतने ज़्यादा होते हैं कि पूरा स्टोन नहीं निकल सकता एक सिटिंग में। तो होता क्या है कि डॉक्टर स्टार्ट करता है, हमने ये स्टोन निकाल दिया, ये स्टोन निकाल दिया, ये स्टोन निकाल दिया, पर कई बार छोटा स्टोन एक पीछे बच जाता है। उसका रीज़न ये है दो, पहला किडनी में तो सारा स्टोन होता है कि निकालते निकालते कई बार कोई स्टोन कोने में छिप गया, वो ना एक्सरे में दिखता है ना उस टाइम दिखता है सर्जरी में, वो अगले दिन एक्सरे में दिखता है। सेकंड है, कई बार जब हम लोग सर्जरी करते हैं पीसीएनएल में, क्योंकि हम किडनी के अंदर है तो हम 40-50 मिनट के ऊपर सर्जरी नहीं कर सकते, क्योंकि किडनी जो है वो अलाउ नहीं करती इतनी देर तक हम उनमें बैठे रहे। तो कई बार हम अगर इतने बड़े स्टोन है तो कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम स्टोन निकाल दे, कोशिश करते हैं कि 100% स्टोन निकाल दे, पर कई बार 5% स्टोन पीछे बच जाता है, जिसके लिए सेकंड सिटिंग हो सकती है। पीसीएनएल की नहीं हो सकता है, जब हम स्टेंट निकाले उस समय हम नीचे से जाके रिमेनिंग स्टोन क्लियर करके आए, तो दो सिटिंग में पीसीएनएल कई बार होता है। फिर लास्ट क्वेश्चन आता है कि पीसीएनएल जो है इसमें खर्चा नॉर्मली कितना आता है। तो पीसीएनएल में खर्चा नॉर्मली पचहत्तर से अस्सी हज़ार रुपये तक पेशेंट्स का एवरेज पे होता है, डिपेंडिंग अपॉन स्टोन साइज, किस जगह सर्जरी हो रही है, कौन से इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल हो रहे हैं और पेशेंट्स को किस तरह की दवाइयाँ दी जा रही है। अगर आप अच्छे सेंटर पे जाएंगे जहाँ पर आपकी दवाइयाँ हाई क्वालिटी है, जहाँ आपका इंस्ट्रूमेंट्स बेटर है, जहाँ पर आपका पत्थर तोड़ने की मशीनें एक्सपेंसिव है, जहाँ पर आपको पोस्ट ऑपरेटिव केयर अच्छा है, जहाँ आपको देखने के लिए नर्सें हैं, डॉक्टर्स हैं, जहाँ पर सर्जन खुद ऑपरेट कर रहा है, तो वहाँ पर डेफिनेटली खर्चा थोड़ा हायर साइड पर रहेगा। क्योंकि पीसीएनएल जो है एक छोटी दूरबीन की सर्जरी है, तो कई बार छोटे सेंटर्स पे बाहर से डॉक्टर बुला के सर्जरी होती है, उसमें एंटीबायोटिक में कॉम्प्रोमाइज़ रहता है, इंस्ट्रूमेंट में कॉम्प्रोमाइज़ रहता है, कोई कॉम्प्लिकेशन होगी तो देखने वाला नहीं है, किडनी में दिक्कत होगी तो देखने वाला नहीं है। उन कंडीशन में कई बार सस्ते में भी पीसीएनएल कई सेंटर्स पे होता है, पर ज़रूर देख लीजिए कि जो डॉक्टर सर्जरी करने वाला है आपकी, वो प्रॉपर यूरोलॉजिस्ट हो, इंस्ट्रूमेंट साफ़ सुथरे हो, आपको इन्फेक्शन का रिस्क ना हो, अगर कोई दिक्कत हुई तो पोस्ट ऑपरेटिवली कौन देखेगा आपको, आपकी जो कोई अगर प्रॉब्लम हुई तो उसको कौन मैनेज करेगा, ये सब चीज़ों के बारे में सोचना पड़ता है। कोई कई बार आप पीसीएनएल कराते हो हल्की जगह पे थोड़े पैसे बचाने के लिए और कॉम्प्लिकेशन हो जाए तो डबल पैसे लग जाते हैं, तीन गुना पैसे लग जाते हैं और पैसे से ऊपर किडनी को डैमेज होने का रिस्क रहता है। तो आज हम बात करेंगे हमारे एक पेशेंट से जिसको ऐसा ही एक लार्ज किडनी में स्टैग हॉर्न स्टोन था, पूरी किडनी में स्टोन ही स्टोन भरा हुआ था। इनमें हमने पीसीएनएल किया, पेशेंट अगले दिन कंफर्टेबल है। अब ये वीडियो तो पहले रिकॉर्ड हुई थी, अभी तो घर जा चुके हैं, ही इज़ ओके. तो उनका समझेंगे उनको कैसा एक्सपीरियंस रहा, क्यों उनका पीसीएनएल हुआ, उनको फैसिलिटीज़ कैसे समझ में आई और पीसीएनएल के बाद आप खुद देखेंगे पेशेंट कंफर्टेबली है।
हाँ हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल, मैं Dr Vijayant Govinda Gupta का असिस्टेंट। आज मैं आप लोगों के सामने एक किडनी स्टोन का पेशेंट लेकर आया हूँ जो काफ़ी दिन से परेशान थे किडनी स्टोन से, और उनकी यहाँ हमारे यहाँ सर्जरी हुई थी। सर्जरी के बाद हम सर का फीडबैक लेंगे, पेशेंट कैसे रिकवर हुआ और क्या-क्या परेशानी उसने झेली सर्जरी से पहले और आफ्टर सर्जरी वो कैसा फील कर रहे हैं। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा सर सबसे पहले कि आपको कैसे पता चला कि आपको किडनी स्टोन है?
मैं अल्ट्रासाउंड करके वो उधर ही करने के बाद वो पता चल गया कि मेरे बहुत सारे मल्टीपल किडनी स्टोन था।
अच्छा, मल्टीपल किडनी स्टोन थे।
हाँ।
अच्छा, इन, इन, इनमें से आपको क्या क्या परेशानियाँ होती थी?
और उसमें दर्द करता था पेट में, फिर नीचे की तरफ भी दर्द करता था उस, और कभी कभार तो यूरिन फ्लो में भी रुक जा रु, रुक जाते थे। तो
मतलब उससे आपको पेशाब में भी दिक्कत, दिक्कतें आती थी।
हाँ, पेशाब में भी दिक्कत थे।
सर्जरी से पहले पेशेंटों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं, मेंटली स्ट्रेस होता है पेशेंट, तो आपने कैसे इन सब चीज़ों से तैयारी की?
हाँ हाँ वो पहले जो था अब तो मेरे जैसे करके भी किडनी ख़राब हो, हो जाएगा ऐसे सोच करके सोच रहा था।
हम्म।
तो फिर तकरीबन मेरा माइंडसेट तो बना करके आया था जैसे करके भी करेंगे, मगर कहाँ करेंगे, कौन सी डॉक्टर, मतलब डॉक्टर सारा डॉक्टर तो ए, एक ही नहीं होता है, कोई कोई डॉक्टर फ्रॉड भी होता है, फिर कोई कोई मनी माइंडेड हिसाब से चलाता है, फिर वो काम काम करवाता है, काम बनता नहीं है, ऐसे सोच रहा था।
अच्छा।
फिर इसको दिखा दिया, फिर भीड़ को देख करके मुझे कॉन्फिडेंस भी आ, आ गया।
अच्छा, जैसे आप आए तो आप सर से मिले होंगे, सर का क्या राय थी, क्या एडवाइस थी आपको?
डॉक्टर से दिखाते मुझे एक एक, एक, एक टाइप का कॉन्फिडेंस आ गया कि भीड़ भी थे और डॉक्टर डॉक्टर का वो जो पेशेंट के साथ जो डीलिंग था उसका बर्ताव वो मुझे मतलब कॉन्फिडेंस आ गया। तो उसी हिसाब से मैं इसी डॉक्टर दिखाएंगे तो कराएंगे तो इसी डॉक्टर से कराएंगे ऐसे सोच के मैंने दिखा दिया।
अच्छा अच्छा, आफ्टर सर्जरी अब आप कैसी रिकवरी है आपकी?
अभी मुझे दर्द भी नहीं है, यूरिन फ्लो भी अच्छी तरह से हो रहा है, अच्छा ही फीलिंग्स है, अच्छा ही हो रहा होगा।
कितना प्रोसेस था आपकी सर्जरी का?
मतलब डॉक्टर बोल रहा था एक डेढ़ घंटा कितना।
अच्छा, इस सर्जरी के बाद आपके जीवन में क्या-क्या चेंजेस देखे हैं आपको?
इस सर्जरी के बाद में बहुत चेंज आ गया, मुझे जो दर्द था वो बंद हो गया, जो यूरिन में ब्लॉक था, मतलब थोड़ा कभी कभार यूरिन फ्लो कम होता था उसमें भी चेंज आ गया, दर्द भी कम मतलब पूरा बंद हो गया। अभी मेंटली फिजिकली सारा कुरा अच्छा ही चल रहा।
हर जगह से फिट हो आप।
हाँ, फिर
अपने फ्यूचर में भी हेल्थ केयर, अगर आपको ये दोबारा स्टोन ना हो, इसके लिए आपका क्या विचार है?
जिस तरह मतलब जो खाना से हानि होगा वो पहले से ही खाते नहीं थे, अभी भी खाया नहीं हूँ। फिर पहले का जो डॉक्टर से बात हुआ था वही बोले थे कैल्शियम मत लेना, अब कैल्शियम भी बिल्कुल बंद है मेरे तो।
ठीक है, ऐसे और भी पेशेंट हैं जो स्टोन को लेके घूम रहे हैं, वो इस सर्जरी से डरते हैं कराने से, उनके लिए आपकी क्या राय है?
हाँ। हाँ हाँ। बेस्ट इस यूरोलॉजिस्ट से मिल करके जैसे विजयंत गोविंदा गुप्ता जैसे डॉक्टर के पास आकर के करवा लीजिए, नहीं तो फिर बाद में पछताना भी पड़ सकता है।
अच्छा, आपकी सर्जरी हुई थी तो कितने दिन बेड रेस्ट दिया आपको सर ने?
कहते
वॉकिंग कितने दिन में स्टार्ट कर दिया आपने?
वो तो थोड़ा बहुत तो एक ही दिन में हुआ था।
फर्स्ट डे ही सर्जरी के बाद आप थोड़ा सा वॉक करने लगे थे, फॉलिस आपका निकाल दिया था दो दिन बाद।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ।
ठीक है, okay, thank you, thank you so much.
Thank you.
तो ये वीडियो था हमारा किडनी स्टोन पेशेंट के ऊपर। जो भी पेशेंट्स हैं जिनको स्टोन की सर्जरी है, काफ़ी सेफ सर्जरी है, पेन वगैरह नहीं होता इसमें। पेशेंट सेम डे ही थोड़ा सा वॉक करने लगेगा, तो आप देख सकते हैं कि सर्जरी बिल्कुल सेफ है, कोई दिक्कत नहीं आती इसमें सर्जरी के लिए। Okay, thank you so much.
तो मैसेज ये है कि अगर स्टोन बड़ा है तो पीसीएनएल करना पड़ सकता है, पर पीसीएनएल कोई डेंजरस सर्जरी नहीं है।
प्रॉपरली की जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और पीसीएनएल से आपकी किडनी भी सेफ रहेगी, स्टोन भी निकल जाएगा और आप लंबे टाइम तक स्टोन फ्री लाइफ एंजॉय कर सकते हैं। Thank you for watching, stay tuned, stay subscribed. और किडनी स्टोन के लिए हमारे सेंटर पे all the facilities starting from E S W L to P C N L including laser, मतलब किडनी स्टोन की कोई भी सर्जरी पूरे वर्ल्ड में अगर कोई होती है तो हमारे सेंटर पे अवेलेबल है आप, और बहुत रीजनेबल प्राइसिंग में अवेलेबल है। आप उसको हम डिटेल्स लेना चाहें तो लास्ट में नंबर भी दिया है, एड्रेस भी दिया है। तो thank you so much, take care.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.